आइए अब हम ट्यूटोरियल चार पर चलते हैं, जिसमें फिर से पांच समस्याएं शामिल हैं जिन्हें दो भागों में विभाजित किया जाएगा। तथा यह हमारी पिछली यात्रा का एक संक्षिप्त विवरण है जिसमें हमारे पास है एक बॉक्स में पार्टिकल पर आधारित समस्या पर चर्चा की। तब हमने जैसी समस्याएं देखी थी, एनर्जी आइगन वैल्यू, ऊर्जा आइगन फंक्शन की गणना करने के लिए आदि। और ये समस्याएं फिर होंगी, हमें ऐसी समस्याएं होंगी जिनमें आपको गणना करनी होगी एनर्जी आइगन वैल्यू और ऊर्जा आइगन फंक्शन और हैमिल्टनियन ऑपरेटर। तो वेव फंक्शन औपचारिकता से आइए अब हम ब्रा और केट नोटेशन पर चलते हैं तथा के कारण से आप देखें कि हम वास्तव में पहले ही देख चुके हैं लीनियर वेक्टर स्पेस में हमने देखा है मानदंड की गणना कैसे करें, गणना कैसे करें। यह योग असमानताएं जो हमने सीखी है जैसे इनइक्वालिटी क्या दर्शाती है, त्रिभुज इनइक्वालिटी। तथा अब हम धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं ब्रा और केट नोटेशन के लिए और आइए समस्याओं से शुरू करते हैं। इसलिए पहली समस्या है, आप परिणाम के बाद देखेंगे कि यह विशेष ऑपरेटर जो आपको एक कैप माइनस आई ए दिया जाता है माइनस आई ए के रूप में है एक विशेष ऑपरेटर। इसे हल करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। इसलिए पहली समस्या, तुम एक केट पर विचार करें, स्पेस अपनी खुद की आइगन पर अवधि ए आई दिया हुआ है तथा हर्मिशियन ऑपरेटर ए। इसलिए ऑपरेटर ए एक हर्मिशियन है। हम जानते हैं कि एक हर्मिशियन ऑपरेटर क्या है, एक डैगर है। क्या है हर्मिशियन ऑपरेटर? इसे याद रखें, हमने इसे पहले देखा है, लेकिन अभी अभी प्रति पर तनाव मैं यहाँ लिख रही हूँ और हम इस संपत्ति का उपयोग करेंगे यदि आवश्यक। अगली बात यह है कि यह मिशन ऑपरेटर का आइगन वैल्यू ए आई है, तो ए आई इस ऑपरेटर का आइगन वैल्यू है। तो आपको बताना होगा कि इस दिए गए ऑपरेटर का क्या महत्व है।
मैं एक से n तक जा रही हूँ। A माइनस ए ओन जैसा माइनस ए आई। तो यह आपको दिया गया एक ऑपरेटर है तथा इस समस्या में प्रोडक्ट नोटेशन है। मुझे इसे यहाँ लिखने दे जहाँ आई एस के बराबर नहीं है। यह क्या है? प्रश्न का अर्थ है तो आपने देखा है कि प्रश्न में आई एक से एस के बराबर है, फिर S plus one two N, ठीक, इसलिए आई एस के बराबर नहीं है, यह एक और एन के बीच है, एस के वैल्यू को छोड़कर जो आपको दिया गया है। तो अब हमें करने दो, लिखो यह ऑपरेटर, आप इस ऑपरेटर को संचालित करेंगे पर ए केट हो गया, वह आइगन केट ए आई है जो आपको दिया गया है। ठीक, तो आइगन केट ए आई है संचालित पर, इसलिए आपके पास आई एक से एन है। मुझे यह नोटेशन लिखने दो, a minus A I upon A S minus A I संचालित ऑपरेटर ए आई पर, ठीक। और यहाँ आपको पता होना चाहिए कि ए आई इस ऑपरेटर का आइगन वैल्यू है। तो मुझे यहाँ लिखने दे जब ए आइगन पर संचालित होता है, बंद हो गया, ए आई आपको आइगन वैल्यू मिलती है ए, ठीक है। यह आइगन ऑपरेटर है, आइगन वेक्टर क्षमा करें, यह ऑपरेटर है और यह आइगन वैल्यू है। तो अब जब आप इसे संचालित करते हैं, आई एक के बराबर इन और आई एस के बराबर नहीं है, ठीक, इसलिए ए माइनस ए आई के ऊपर A S minus A I यह ऑपरेटर है। अभी मैं ए इस ऑपरेटर पर आइगन केट ए जे ऑपरेट करूंगी। इसलिए जब ए आई का ऑपरेशन किया जाता है तो आपको ए आई मिलता है, और अब जब मैं इस पर ए जे संचालित करती हूँ तो मुझे क्या मिलता है? ए जे माइनस ए आई के ऊपर माइनस ए आई के रूप में यह आपको क्या मिलता है? कब ए जे इस पर संचालित होता है? अभी आप देख सकते हैं कि इससे क्या आप कोई कंक्लूजन निकाल सकते हैं? नहीं, इसलिए आपको मामला बटा मामला देखना होगा। तो मामले में एक, ठीक है, दो मामला होंगे। तो मामला एक, कब?
J के बराबर है I, ठीक, जे एस सॉरी के बराबर है। जब जे एस के बराबर हो तो इससे आप क्या करते हैं? तर्क करना तथा बेशक यह राशि प्रोडक्ट वहाँ है, यह वहाँ है, ठीक है। और अब जब जे बराबर है आई, आप क्या प्राप्त करते हैं? जब जे बराबर होता है तो आपको राइट हैंड साइड मिलता है एक, यह आइगन वैल्यू एक हो जाता है, इसलिए आइगन वैल्यू एक है, ठीक। और कब जे एस के बराबर नहीं है, इसलिए जब जे एस के बराबर नहीं है, यह बराबर नहीं है, लेकिन मैं एक से एन तक जाती हूँ और यदि यह एक वैल्यू चुनता है जब जे आई के बराबर हो जाता है, किन्हीं बिंदुओं पर न्यूमरेटर पॉइंट हो जाता है, तो कम से कम एक वैल्यू है शून्य, ठीक, कम से कम एक आइगन वैल्यू शून्य है, ठीक। इसका मतलब है कि जे के लिए एस के बराबर नहीं है, यह आइगन वैल्यू शून्य हो जाता है। तो यह ऑपरेटर यह ऑपरेटर है केवल के रूप में लिखा है, यह हो सकता है के रूप में लिखा एस, ठीक है। तो यह कुछ और नहीं बल्कि आपका है प्रोजेक्शन ऑपरेटर। एक प्रोजेक्शन ऑपरेटर याद रखें है जब एस समान है, इसलिए आप वास्तव में इसे लिख सकते हैं जब आप इस ऑपरेटर को संचालित करते हैं जे पर operator minus A I minus A J है। यह जब संचालित होता है ए जे देंगे। अब इस एस ऑपरेटर के टर्म्स में जब तुम लिखते हो या जे टी एच ऑपरेटर जो आप प्राप्त करेंगे, ठीक है। इसलिए जब टर्म्स एस जे के बराबर हो तो मुझे इसे इसके बजाय लिखने दो। इसलिए जब एस जे के बराबर हो आपके पास बस जे होगा। तो जब यह एक है आपके पास जब जे एस के बराबर हो और जब जे एस के बराबर नहीं है यह शून्य हो जाएगा। तो अब हम दूसरी समस्या पर चलते हैं। अब समस्या दो में।
यह आपके लिए एक एक्सरसाइज है। व्यावहारिक व क्रियाशील ब्रा और केट नोटेशन। तो ब्रा और केट नोटेशन आपको x के उस ट्रेस की गणना करने के लिए उपयोग करना होगा और y बराबर है y का x में अनुरेखण। तो यही हमें साबित करना है। X गुना y का ट्रेस y गुना x के ट्रेस के बराबर है, यही हमें साबित करना है। तो इसमें हम ब्रा और केट नोटेशन का उपयोग करेंगे। तो विशेष रूप से ट्रेस क्या है, यह योग है डायगोनल तत्व। अब ब्रा और केट नोटेशन में यह ट्रेस के रूप में लिखा जा सकता है x y n। तो जब तुम्हें गुणा करना हो, मेरा मतलब है जब आप इस ऑपरेटर को लिखते हैं और प्रोडक्ट करने, और एक बार जब आप प्रोडक्ट प्राप्त कर लेते हैं तो आप जोड़ देते हैं डायगोनल एलिमेंट। तो आप जोड़ देंगे, यह योग होगा राशि ओवर n। इसलिए जब आप nth element का योग करते हैं तो यह आपका x गुना y है और आप डायगोनल एलिमेंट को जोड़ देंगे। आप यह योग तब करेंगे जब n n के बराबर होगा। इसका मतलब है कि ब्रा और केट का हिस्सा एक जैसा होता है। तो एक दो दो तीन तीन n n और इसी तरह आप तत्वों को जोड़ देंगे। तो अब यह है n और इसमें i जोड़ना, i डाला, एक प्रोजेक्शन ऑपरेटर एक पूर्ण आइगन कीट m। तो चलिए मान लेते हैं कि m यह y है, ठीक है, यह है। आप ऐसा कर सकते हैं, इसे इस प्रकार लिखें m से अधिक समेशन n तथा आप इसे ब्रा और केट नोटेशन में इस तरह लिख सकते हैं। तो अगले चरण में मैं क्या करूं कि मैं वास्तव में इसे फ्लिप कर सकता हूं क्योंकि यह है एक मल्टीप्लिकेशन, तो यह नहीं होगा मामला। अगर मैं इन्हें फ्लिप करती हूं, डमी इंडेक्स, यह अब प्रोजेक्शन ऑपरेटर है जो एक है, ठीक। मैं इसे फिर से लिख सकती हूँ m m के निशान x और तुम अब y गुना x हो जाएगा m, ठीक। पूर्व में आपने देखा है जो आपके पास है m y और x। तो अब यह निशान के सिवा कुछ नहीं होगा। मैं फिर से।
y गुना x के ट्रेस के रूप में लिखती हूँ, ठीक। तो यह बहुत ही सरल एक्सरसाइज है तथा आपसे अपेक्षा की जाती है ब्रा और केट नोटेशन पर ऑर्डर पाने के लिए आपको ऐसे ही सरल एक्सरसाइज करने चाहिए तथा आने वाली समस्याओं में भी हम देखेंगे। ब्रा और केट नोटेशन का उपयोग करके समस्याओं को हल करना बहुत आसान है। आइए अगली साधारण समस्या पर चलते हैं, जो है आपको दिया गया वह एक देखने योग्य आइगन स्टेट में एक और दो है। अवलोकन ए आपको दिया गया है जिसमें एक और दो आइगन स्टेट हैं और हैमिल्टनियन ऑपरेटर तो आइगन कहता है। इस ऑपरेटर के आइगन स्टेट है एक, दो और हैमिल्टनियन ऑपरेटर द्वारा दिया गया है। कुछ इस तरह आपको दिया जाता है। अब यह इस ब्रा और केट नोटेशन के रूप में लिखा जा सकता है, के रूप में फिर से लिखा जा सकता है। मैट्रिक्स फॉर्म, आप इसे मैट्रिक्स फॉर्म में लिख सकते हैं जहां ओमेगा कांस्टेंट है और आपको आइगन स्टेट और उनके आइगन वैल्यू को प्राप्त करना होगा, ठीक। इसलिए हम यहाँ हैं। ओमेगा तो आपके पास है एक दो, इसलिए जब आप एक मैट्रिक्स लिख रहे हो यह एक एक कंपोनेंट होगा, यह दो दो कंपोनेंट होगा, एक दो यहाँ होंगे एक और दो एक यहाँ होगा एक और एक एक कंपोनेंट और दो दो कंपोनेंट नहीं दिए गए हैं, इसलिए आप इस प्रकार लिखेंगे। तो आप पिछले में देख सकते हैं, ट्यूटोरियल भी हमने ऐसी समस्याएं देखी हैं। तो आगे जा रही हूँ इस समस्या के अगले भाग में जहां आपको गणना करनी है आइगन स्टेट और आइगन वैल्यू आप इससे देख सकते हैं। हैमिल्टनियन ऑपरेटर और आइगन वैल्यू का अनुमान लगाएं, यह बहुत आसान है। तो आपको आइगन वैल्यू याद है, इक्वेशन ठीक है। जो गणना करना नहीं जानते, मुझे फिर से प्रदर्शित करने दो। यह आइगन वैल्यू इक्वेशन है। एक वेक्टर साई पर आइगन वेक्टर पर ऑपरेटर एच लैम्डा के बराबर है, आइगन वैल्यू है और साई एक फिर से आइगन वेक्टर है।
इसलिए एक बार जब आप गणना करना चाहते हैं तो एक बार गणना करें आइगन वैल्यू। आप आसानी से आइगन फंक्शन की गणना कर सकते हैं। तो इससे मैं कह सकती हूँ कि आइगन वैल्यू है ओमेगा और माइनस ओमेगा। यह बहुत ही सरल है, आपको हैमिल्टन के लिए सिर्फ सब्स्टिट्यूट करना होगा और हैमिल्टनियन ऑपरेटर और संबंधित आइगन वैल्यू की गणना करें। फिर हमारे पास क्या है? अगर मैं लैम्डा वन को बुलाती हूँ, ओमेगा एक है, ठीक। फिर मेरे पास ऑपरेटर एच साई एक के बराबर है, लैम्डा एक ओमेगा है और लैम्डा दो माइनस ओमेगा है, तो एच साई वन पर ऑपरेटर है ओमेगा साई एक। फिर अब आप जानते हैं कि क्या है ऑपरेटर एच ओमेगा साई वन, ठीक। तो आप बस कर सकते हैं यहाँ से जानिए, जब मैं यह करती हूँ तो मेरे पास यहाँ एक साई है, ठीक है। मुझे साई एक को योग एक्स एक के रूप में लिखने दें, एक्स दो, ठीक। तो मुझे यहाँ क्या मिलेगा है एक्स दो एक्स वन एक्स एक एक्स दो के बराबर है, ठीक। केवल फिर मुझे इसे यही करने दे, एक्स एक बराबर एक्स दो है। इसका मतलब होगा वह आपके पास साई वन है, एक बटा रूट दो है, एक एक। यह देखना बहुत आसान है, आपका साई एक और कुछ नहीं बल्कि एक है। तो मैं x के मान कैसे प्राप्त करूं? यहाँ फिर से मैं उपयोग करूंगी सामान्यीकरण की कंडीशन साई वन स्टार साई एक है, तब आप सामान्यीकरण फैक्टर का पता लगाते हैं और फिर आप यह दे सकते हैं। अब फिर से यह के लिए है साई दो, मुझे साई दो को एक्स दो के रूप में कॉल करने दें, योग वाई एक और वाई दो, ठीक है। तो उसी तरह से जब आप सब्स्टिट्यूट करते हैं साई दो, यहाँ लैम्डा टू माइनस ओमेगा है, तो आपके पास एक्स दो शून्य से एक्स एक के रूप में होंगे और एक्स एक घटा एक्स दो के रूप में। अगर आपका एक्स वन एक है तो आपका एक्स दो माइनस वन है, तो यहाँ साई दो एक बटा रूट दो होगा, एक माइनस एक। इस तरह आप लिख सकते हैं। अब फिर से मुझे इसे फिर से लिखना है कि टर्म्स एक और दो ऑपरेटर, यह आइगन वेक्टर मैं आइगन स्टेट और दो के टर्म्स में लिख सकती हूँ।
मैं वह कैसे कर सकती हूँ? यह है फिर से एक आसान कदम जिसमें आप इसे लिखेंगे। मुझे एक के लिए प्रदर्शन करने दो, दूसरा जिसे आप आसानी से गणना कर सकते हैं। साई एक हमारे पास है। यह मैं इसे फिर से लिख सकती हूँ। एक शून्य प्लस शून्य एक, सही। तो अब यह है एक प्लस टू। उसी तरह साई दो आपको कुछ ऐसा मिलेगा। तो अब आपने व्यक्त किया है आइगन स्टेट टर्म्स के अनुसार यह स्टेट एक और दो, इसलिए आपके पास साई एक इस रूप में, साई दो इस रूप में तथा यह आइगन वैल्यू के अनुरूप है। ओमेगा यह आइगन वैल्यू माइनस ओमेगा से मेल खाती है। यह एक आसान तरीका है काम करने का। इसलिए यदि आपने ऐसे उदाहरण नहीं किए हैं जहां आपको एनर्जी आइगन वैल्यू की गणना करनी है या आइगन वेक्टर, यह एक्सरसाइज आपके लिए जरूरी है। यह एक साधारण उदाहरण है और यह आपको हल करने में मदद करेगा अधिक कठिन या अलग समस्याएं। इसलिए आपको ऐसी कम से कम एक समस्या का प्रयास करना चाहिए। ट्यूटोरियल के अगले भाग में हमें दो और समस्याएं होंगी। आइए मिलते हैं ट्यूटोरियल के दूसरे भाग में।